हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के नई वीडियो में। जैसे कि आप टाइटल देख चुके होंगे अभी तक वीडियो का, जिसमें कि मैंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है सेक्शन 56 के बारे में आज हम बात करेंगे। Indian Contract Act 1872 का सेक्शन नंबर 56। ये सिंगल सेक्शन ही मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा क्योंकि ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे थोड़ी सी मैं डिटेल में वीडियो बना रहा हूँ। देखिए, ये बात करता है हमारा इम्पॉसिबल एक्ट के रिगार्डिंग। सेक्शन जो 56 है इसमें तीन पॉइंट्स हैं बेसिकली, नंबरिंग नहीं दी हुई लेकिन तीन हेडिंग है। वो तीन हेडिंग क्या है? Agreement to do impossible act, contract to do act afterwards become impossible and unlawful, और तीसरा compensation for loss through non performance of act known to be impossible और अनलॉफुल। इन तीन पॉइंट्स को आज हम डिस्कस करेंगे। ध्यान से सुनिएगा इस वीडियो को, शुरू से लेकर एंड तक जुड़े रहिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा सबसे पहले, ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। और हाँ, लास्ट में अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा इसको, ठीक है। तो चलिए, सेक्शन 56, जैसा कि मैंने आपको इसमें बताया कि तीन हेडिंग है, इन तीनों हेडिंग का जैसे फर्स्ट पैरा हमारा किससे बात करता है, एक डायग्राम बना लीजिए आप, जिसमें आप एक हेडिंग डाल लीजिए, जिसमें आप लिखिए agreement to be, agreement to do an impossible act is void, यानी कि एक आप ऐसा एग्रीमेंट कर लेते हैं जो कि वॉइड होता है। वॉइड का मतलब शून्य होता है, शून्य का मतलब जो कि एनफोर्सेबल नहीं होता है कानून के द्वारा, वो एक वॉइड एग्रीमेंट होता है। तो उसको 56 के अंदर हमें डिटेल में बताया गया है। तो पहला पैरा हमारा डील करता है वॉइड एब इनिशियो से, मतलब टोटली वॉइड है, मतलब कि शुरू से लेकर एंड तक उसके सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो वॉइड हैं कॉन्ट्रैक्ट के रिगार्डिंग, कोई भी उसमें वैलिड बात नहीं करी गई है एग्रीमेंट के अंदर उसके अंदर। तो इसका हम जैसे बेरेट की रीडिंग लेंगे सबसे पहले, an agreement to do an act impossible in itself is void, यानी कि हेडिंग ही हमारी क्लियर करती है एक, एक ऐसा एग्रीमेंट जो कि इम्पॉसिबल है अपने आप में करने के लिए, तो वो एक वॉइड एग्रीमेंट हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने अभी आपको ये बताया, तो इसमें क्या निकलता है, इसका एग्जाम्पल लेकर चलते हैं कि मान लीजिए एक इंसान दूसरे इंसान से एग्री करता है कि मैं तुम्हारे लिए चांद तारे तोड़ कर लाऊंगा, ठीक है। तो ये एग्रीमेंट क्या हुआ, ये एक वॉइड एग्रीमेंट है जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, एक टोटली वॉइड एग्रीमेंट हो गया। अब हम आते हैं दूसरे पे, जो कि हमारा बात करता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट से रिगार्डिंग। पहला क्या था, वॉइड एग्रीमेंट, क्योंकि एग्रीमेंट ही जब वो वॉइड है तो वो कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म कैसे हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम आते हैं वॉइड कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर, जो दूसरा पैरा है, इसको पॉइंट टू मैंने अपने आप से दिया है, बेरेट में ये मेंशन नहीं है। इसमें लिखा है, हेडिंग है contract to do act afterwards become impossible और अनलॉफुल, यानी कि एक कॉन्ट्रैक्ट किया गया एक एक्ट करने के लिए, लेकिन बाद में क्या होता है, वो एक्ट, एक जो एग्रीमेंट है वो अनलॉफुल बन जाता है।
उसके लिए हमें इसकी एक बार एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको इसको डिटेल में समझा दूंगा। देखिए, ये कहते हैं कि a contract to do an act which after the contract is made become impossible, यानी कि कॉन्ट्रैक्ट आपने किया, उस कॉन्ट्रैक्ट को करने के बाद वो कॉन्ट्रैक्ट इम्पॉसिबल हो गया, और by reason of some event which the promiser could not prevent, या फिर कुछ ऐसे हालात पैदा हो गए जो कि जो प्रोमिसर है, जिसने वादा किया था, एग्री किया था, कॉन्ट्रैक्ट किया था, तो उसके बियॉन्ड कंट्रोल कुछ एक्ट हो गए, यानी कि उसके हाथ में नहीं था कुछ भी कंट्रोल करना, उसके बियॉन्ड जाकर कुछ एक्टिविटी हो गई, तो वो भी एक इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। और या फिर अनलॉफुल है, या वो अनलॉफुल डिक्लेयर हो गया, ठीक है, becomes void when the act becomes impossible और अनलॉफुल, तो वो क्या हो जाएगा, अन, वॉइड एग्रीमेंट डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक। अब जैसे कि मैंने आपको इसमें बता दिया, तो अब हम पढ़ते हैं तीसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट हमारा बोलता है compensation for loss through non performance of act known to be impossible और अनलॉफुल। देखिए, जो मैंने आपको सेकंड पॉइंट बताया है, इसके साथ हमें सेक्शन 65 भी रीड करना है इस कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 का। 65 हमें क्या बात करता है कि मान लीजिए कोई कॉन्ट्रैक्ट ऐसा हुआ जो कि बाद में जाकर वॉइड डिक्लेयर हो गया, तो जब वो बाद में वॉइड डिक्लेयर हो गया, उसको वॉइड डिक्लेयर होने के बाद जिस इंसान ने कॉन्ट्रैक्ट किया था और उसने उस कॉन्ट्रैक्ट से कोई बेनिफिट उठाया है, कोई उसने मान लीजिए एक ने एग्री किया कि तुम मुझे 1 करोड़ रुपए दो, मैं तुम्हारा ये काम करवा कर दूंगा, और वो बाद में कानून ने अनलॉफुल डिक्लेयर कर दिया, तो वो 1 करोड़ रुपए उसने ले तो लिया, अब वो चलो ये वापस तो दे देगा, लेकिन वो तो इंसान बोलेगा ना 6 महीने तो इसने मेरा पैसा रख लिया, 6 महीने तो इसके पास ही था, तो इसका मुझे ब्याज दिलवाया जाए, या फिर उसने जो भी उस पैसे से कुछ प्रॉफिट या इनकम अर्न की है वो मुझे दिलवाई जाए। तो वो हमारा सेक्शन 65 के अंडर जो है point two read with section 65 आप लिख लीजिएगा, उसके अंडर उसे कंपनसेशन मिल जाएगा। अब हम बात कर रहे हैं थर्ड पॉइंट की। थर्ड पॉइंट हमारा बात कर रहा है compensation for loss through non performance of act known to be impossible और अनलॉफुल। ये बेसिकली हमारे यहाँ पर कंपनसेशन के रिगार्डिंग बात करता है, यानी कि जहां पर एक एग्रीमेंट ऐसा हुआ जो कि इम्पॉसिबल था या अनलॉफुल था, तो उसके रिगार्डिंग अगर किसी पर्सन को कोई लॉस हो गया तो वो उसके लिए कंपनसेशन देगा, उसके लिए उसे कंपनसेट करना ही पड़ेगा। ये हमारे इस बारे में बात करता है। अब हम इसकी है ना इलस्ट्रेशंस पढ़ते जाएंगे और इसको डिटेल में थोड़ा सा समझते जाएंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं इलस्ट्रेशन नंबर ए।
ए इलस्ट्रेशन हमारी डील करती है पैरा नंबर वन से, ये लिख लीजिएगा आप, पैरा नंबर वन से इलस्ट्रेशन नंबर ए डील करती है। इलस्ट्रेशन नंबर ए क्या बात करती है, A agree with B to discover treasure by magic. A B के साथ एग्री करता है कि मैं ट्रेजर जो है वो मैजिक से निकाल दूंगा या ले आऊंगा, तो वो एग्रीमेंट क्या होगा, वो वॉइड हो जाएगा। ठीक है, इसके साथ ना आप जब पैरा वन लिखा है, इसके आगे दो मैक्सिम लिखिए आप, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट निकलती हैं। मैक्सिम है lex non cogit an impossibilia. Lex non cogit an impossibilia मतलब means law does not recognise which is impossible, यानी कि जो कि इम्पॉसिबल है उसे कानून मान्यता नहीं देता। इम्पॉसिबल एक्ट को कानून कभी भी मान्यता नहीं देता। ये हमारी इस बात से क्लियर करते हैं बहुत ही। दूसरी मैक्सिम है इम्पॉसिबिलियम नला ओब्लिगेशियो ईस्ट। इम्पॉसिबिलियम नला ओब्लिगेशियो ईस्ट, ये इसकी एक सेकंड मैक्सिम है। इसका मतलब है कि जहां एक एक्ट इम्पॉसिबल है तो वो दूसरे पर ऑब्लिगेशन कोई भी अराइज नहीं करता है। मतलब impossibility does not create an obligation, ये हमारी एक दूसरी मैक्सिम है। ये हमारी यहाँ पर पैरा वन से रिलेटेड दो मैक्सिम हमारे यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। अब हम आते हैं इलस्ट्रेशन नंबर बी पर। इलस्ट्रेशन नंबर बी जो है ये पैरा नंबर टू से डील करती है, यानी कि दूसरा पैरा क्या बात करता था, जहां एक कॉन्ट्रैक्ट ऐसा हुआ जो शुरू में तो वैलिड था लेकिन बाद में वॉइड बन गया वो। तो देखिए कैसे एग्जाम्पल इसका क्लियर करता है, A and B contract to marry each other. A and B ने एग्री किया कि शादी करेंगे, लेकिन शादी के टाइम को फिक्स होने से पहले ए मैड हो जाता है, यानी कि ए पागल हो जाता है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया। मान लीजिए एक लड़का और एक लड़की ने एग्री किया, जैसा कि इसमें क्लियरली मेंशन्ड है, तो लड़का बाद में क्या होता है कि मैड हो जाता है, पागल हो जाता है, ठीक है, तो मेंटली अपसेट हो गया, तो वो जो एग्रीमेंट है, वो जो कॉन्ट्रैक्ट है उनका, वो वॉइड डिक्लेयर हो जाएगा। यहाँ से हमारा ये इलस्ट्रेशन बी भी बहुत ही आसानी से क्लियर हो जाता है, जो कि पैरा नंबर टू से डील करता है। अब हमारे पास यहाँ पर एक केस आता है जो कि एक डिफरेंट लेवल पर हमारी बात करता है। देखिए, जहां हम ये पैरा नंबर टू पढ़ रहे हैं सेक्शन 56 का, जहां ये हमें ये शो कर रहा है कि जो कॉन्ट्रैक्ट इम्पॉसिबल बन रहा है बाद में, लेकिन इम्पॉसिबिलिटी कैसे बन रही है वो भी डिपेंड करता है। मान लीजिए एक तो होता है इम्पॉसिबल कि लॉ ने डिक्लेयर कर दिया, एक इम्पॉसिबल ऐसा होता है कि जहाँ पर एक बिल्डर ने एग्री किया कि मैं आपको ये घर बना कर दूँगा, मुझे सरकार से परमिशन लेनी है, वो भी मैं ले लूँगा, परमिशन लेकर मैं आपके लिए घर बना दूँगा। सरकार ने क्या किया, परमिशन नहीं दी। परमिशन नहीं दी तो क्या हुआ, वो जो एग्रीमेंट था वो वॉइड डिक्लेयर हो गया, क्योंकि जो उसका मेन चीज थी घर बनाने के लिए वो थी सरकार से परमिशन। परमिशन नहीं मिली तो उसमें बिल्डर क्या करे, बिल्डर के हाथ में कुछ भी नहीं है। या तो बिल्डर पे एक्शन कब होगा, बिल्डर ने बिल्डिंग बनाने से मना कर दिया तो, तो बिल्डर पर एक्शन लेंगे आप। लेकिन जब उसने कहा कि सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी इस जमीन पर बिल्डिंग बनाने के लिए या हॉस्पिटल जो कुछ भी बनाना है, तो सरकार ने परमिशन अगर नहीं दी है तो उसमें बिल्डर कुछ भी नहीं कर सकता। दूसरी इम्पॉसिबिलिटी क्या आती है, दूसरी आती है कि जहाँ पर वो डिफिकल्ट है, ठीक है, जो डिफिकल्टी है, क्या लिखा हुआ है, difficulty has to be distinguished from impossibility, और डिफिकल्टी इज नॉट इम्पॉसिबिलिटी। कहने का मतलब क्या हुआ कि जो डिफिकल्टी है और इम्पॉसिबिलिटी है वो दोनों एक डिफरेंट टर्म्स हैं। एक तो आप कहते हैं कि यार ये काम मैं कर नहीं सकता, एक कहते हैं कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है, कानून ही इसके लिए अलाउ नहीं करता। वहाँ तो छप्पन लग जाएगा, 56 लग जाएगा, जहाँ कह दिया इम्पॉसिबल है। लेकिन जहाँ हम ये कह रहे हैं कि ये मैं कर नहीं सकता, क्यों नहीं कर सकता कि ये तो कॉन्ट्रैक्ट मैंने गलत कर लिया, ये तो पैसा मैंने आपसे कम पैसे में एग्रीमेंट कर लिया कि मैं एक करोड़ में आपको बिल्डिंग बना कर दे दूँगा, लेकिन इस पे तो पाँच करोड़ रुपए लगेंगे। तो दूसरा क्या बोलेगा कि भैया इसमें मेरा तो कोई फॉल्ट नहीं है, आपने मुझसे एक एग्री एक करोड़ में एग्रीमेंट किया था कि मैं बिल्डिंग बना कर दे दूँगा, तो आपको एक करोड़ में बिल्डिंग बनाकर देनी पड़ेगी। तो ये क्या हुआ, डिफिकल्टी नॉट इम्पॉसिबिलिटी। इम्पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल है, लेकिन पैसे ज्यादा लगेंगे। अब पैसे कौन लगाएगा, वो बिल्डर ही लगाएगा। अब इसके लिए देखिए एक एग्जाम्पल है, एक केस लॉ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 2017 Supreme court का केस है। ये था energy watchdog versus central electricity regulatory commission. Energy watchdog versus central electricity regulatory commission 2017 supreme court का। यहाँ क्या हुआ, दो कंपनीज थी, गुजरात ऊर्जा विकास कंपनी लिमिटेड और हरियाणा यूटिलिटी। इसमें क्या हुआ कि टेंडर इनवाइट किए गए इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, तो इसमें इन दोनों ने मिलकर अडानी को सेलेक्ट किया कि अडानी को हम ये टेंडर देंगे बिजली बनाने के लिए। अडानी एग्री कर गया, अडानी ने टेंडर दिया, अडानी का टेंडर पास हो गया। लेकिन बाद में क्या होता है, क्योंकि कोयले से बिजली बननी थी, कोयले के प्राइस सरकार ने एकदम हाइप कर दिए।
मान लीजिए सौ रुपये का था तो वो सौ से चार सौ रुपये का हो गया, इतना हाइप आया। तो उस हाइप के आने की वजह से अडानी कहता है कि ये इम्पॉसिबल है करने के लिए। तो वहाँ Supreme court ने डिस्टिंग्विश किया था, डिफ्रेंशिएट किया था कि इम्पॉसिबिलिटी और डिफिकल्टी दोनों अलग चीज हैं। ये आपको देखना चाहिए था पहले एग्री करने से कि आप ये कर पाएंगे या नहीं। अब बाद में जो मर्जी प्राइस होता रहे वो तो पहले टेंडर में लिखा जाता है कि कल को ये प्राइस घटे या बढ़े वो मेरा होगा। तो ये आपकी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको ये जो इलेक्ट्रिसिटी है वो बनाकर देनी ही पड़ेगी, चाहे आपको अपनी जेब से ही पैसा क्यों ना लगाना पड़े। तो ये हुआ हमारा इसका एक इंपॉर्टेंट केस लॉ जो कि आपने उम्मीद करता हूं नोट कर लिया होगा। अब आते हैं इम्पॉसिबिलिटी के अंदर ही कुछ और पॉइंट्स को लेकर हम। देखिए, इम्पॉसिबिलिटी तीन तरीके की होती है, फिजिकल, लीगल और प्रैक्टिकल। ये तीन, अ, हमारे पास इम्पॉसिबिलिटी आती हैं। लेकिन जो सेक्शन 56 का पैरा 2 है ये हमें फिजिकल और लीगल इम्पॉसिबिलिटी के रिगार्डिंग ही बात करता है, लेकिन प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल के लिए हमारे पास ये साइलेंट है। तो प्रैक्टिकल इम्पॉसिबिलिटी के लिए हमारे पास एक केस लॉ है, वो लिख लीजिएगा आप, 1954 Supreme court का है, सत्यब्रता घोष वर्सेस मुगई राम बंगाल। सत्यब्रता घोष वर्सेस मुगई राम बंगाल 1954 Supreme court का है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट केस लॉ है। देखिए जो इसमें क्या हेल्ड हुआ था, इसमें हेल्ड ये हुआ कि जो परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट थी वो दिखने में तो लगती है कि लिटरली इम्पॉसिबल है, लेकिन वो इम्प्रैक्टिकल या यूजलेस भी होती है पॉइंट ऑफ व्यू से, ऑब्जेक्ट और पर्पस से, जो कि एक पार्टीज के माइंड में होता है। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि परफॉर्मेंस जो है वो इम्पॉसिबल लिटरली लगती है, ठीक है, दोनों पार्टीज के पॉइंट ऑफ व्यू से, और, और जहां पर ऐसा आउटवर्ड चेंज आता है इवेंट में, सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं जो कि टोटली अपसेट करते हैं फाउंडेशन को, इस कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के फाउंडेशन को, अपने कॉन्ट्रैक्ट के जो पार्टीज के बीच का कॉन्ट्रैक्ट है उसके फाउंडेशन को टोटली अपसेट कर देते हैं, तो वहां वो एक इम्पॉसिबल भी डिक्लेयर हो जाता है। तो यहां से इम्पॉसिबिलिटी तीनों फॉर्म्स में डिवाइड की गई है। अब हम आते हैं इलस्ट्रेशन नंबर सी पर। देखिए इलस्ट्रेशन नंबर सी किस बारे में बात करता है कि एक लड़के ने पहले शादी की हुई है मिस्टर बी से, ए ने बी से शादी की हुई है, लेकिन वो बाद में सी को भी एग्री कर जाता है कि मैं तुमसे शादी करूंगा, और वो सी से शादी कर लेता है, तो कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है सी से शादी करने का।
तो वहाँ क्या हुआ, वो बाइगेमी है जो कि अलाउड नहीं है, तो वहाँ उसको सी को कंपनसेट करना पड़ेगा। ये हमारा इलस्ट्रेशन नंबर सी इस बात से क्लियर करता है। Illustration number D, illustration number D हमारा इस चीज से डील करता है कि ए ने एग्री किया बी को कि मैं तुम्हें यूके भेज दूँगा, लेकिन बाद में यूके ने बैन ही लगा दिया या इंडिया ने बैन लगा दिया जाने के लिए यूके में, तो वो क्या हुआ, वो एक इम्पॉसिबल एक्ट हुआ, इम्पॉसिबल एग्रीमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो वहाँ पर कोई भी कंपनसेशन नहीं मिलेगा क्योंकि वो 56 2 पैरा नंबर 2 के अंदर फॉल करता है। अब हम लास्ट इलस्ट्रेशन डील कर रहे हैं इलस्ट्रेशन नंबर ई को। इलस्ट्रेशन नंबर ई हमारी बोलती है a contract to act theatre for 6 month in consideration of a sum paid in advance by B. On several occasion A is too ill to act, the contract is act on to act on those occasion becomes void. यानी कि ए ने बी के साथ एग्री किया कि तुम मेरे लिए परफॉर्म करोगे रेगुलर दिनों में, 6 दिन के लिए मान लीजिए, तो बीच में किसी दिन बी जो है बीमार हो गया और उसके लिए इम्पॉसिबल हो गया आने के लिए विदाउट इंटेंशन, ठीक है, तो वहाँ पर क्या होगा, वो 56(2 के अंदर हो जाएगा क्योंकि वो इम्पॉसिबल है, ठीक है, प्रैक्टिकली वो टोटली इम्पॉसिबल है उसके लिए आने के लिए, फिजिकली भी इम्पॉसिबल है टोटली। तो आई होप कि यहाँ से आपको सेक्शन 56 जो है मैंने एक एक वर्ड, एक एक इलस्ट्रेशन, एक एक वर्डिंग आपको डिटेल्ड में पढ़ाई है, इंपॉर्टेंट केस लॉज भी आपको बताए हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को एंड, एंड में अब लाइक ज़रूर करेंगे, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो, कोई भी सजेशन हो, कोई भी गुड विशेज़ हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपने शेयर कर सकते हैं, और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी पता लगे कि सेक्शन 56 की डिटेलिंग हमें किन किन बातों से क्लियर करती है। Thank you so much, bye bye, take care.